हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत बढ़िया हूं। तो आज बेटा आपके मन में जो भी इंटर एंड फाइनल के जो ऑनलाइन एग्जामिनेशन को लेकर के डाउट है, पेपर पैटर्न को लेकर के डाउट है, वो सारे मैं क्लियर करने वाला हूं बेटा यहाँ पर। और जो फाइनल नोटिफिकेशन आने वाली है उसमें भी प्रोबेबली ये सब कुछ होने वाला है, तो आपको कोई भी टेंशन लेने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है। मैं सारी बातें बेटा यहाँ पर क्लियर करने वाला हूँ। देखिए ये बातें सर कहाँ से आ रही है, कैसे आ रही है, वो मैं आपको बता देता हूँ। बेटा सीएमए इंस्टीट्यूट ने क्या करा था, हमारे सीएमए इंस्टीट्यूट ने कुछ टाइम पहले टेंडर निकाला था। एक टेंडर निकाला था। किस लिए टेंडर निकाला था सर? देखिए साफ साफ पढ़िए, conduction of computer based test from home online exam for intermediate and final course of the Institute of Cost Accountants of India. Intermediate and final के लिए जो ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाने थे उसके लिए जो है इंस्टीट्यूट ने एक टेंडर निकाला था और बिड्स मंगवाई थी काफ़ी सारे लोगों से। तो उसकी जो टर्म्स कंडीशन है वो साफ साफ है। इंस्टीट्यूट की क्या रिक्वायरमेंट थी और ये रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग ही फॉर श्योर है जो एग्जाम्स होने वाले हैं। तो यहाँ से हमें एक ऑथेंटिक इंस्टीट्यूट के डॉक्यूमेंट से ही इंफॉर्मेशन मिल रही है। तो चलिए बेटा बिना टाइम वेस्ट किए ध्यान से सुनते हैं। अब बेटा वो ऑनलाइन ऑफलाइन के चक्कर को हमें छोड़ देना चाहिए। इंस्टीट्यूट ने बोल दिया है कि ऑनलाइन एग्जाम होगा, तो अभी हम उसी पर आगे बढ़ते हैं। हाँ, प्रायर इंफॉर्मेशन एग्जाम फॉर्म भरते टाइम होनी चाहिए थी, I agree with that. अब ये पूरा का पूरा बेटा जो ये टेंडर के लिए डॉक्यूमेंट है ये पूरा का पूरे मैंने पढ़ा है और जो इसमें की टेकअवेज है, जो मेन मेन इंपॉर्टेंट बातें हैं वो मैंने मार्क कर लिए। आपको जल्दी से बता देता हूँ, देखिए क्या क्या होने वाला है। देखिए बेटा यहाँ पर क्या कहा गया है हमें, सबसे पहले बेसिक रिक्वायरमेंट क्या रखी है इंस्टीट्यूट ने, test from home online exam platform. Online exam home से भी दिया जा सके ऐसा एग्जाम होना चाहिए। अब हमारे जो नोटिफिकेशन है उसमें क्या बोला गया है कि होम से और सेंटर बेस्ड सीबीटी भी होने वाला है ऑनलाइन एग्जाम, ये दोनों मोड रखे गए हैं। ठीक है, पहली बात सर, ये जो कॉन्ट्रैक्ट बेटा बनाया है इंस्टीट्यूट ने जिस भी वेंडर के साथ में, ये एटलीस्ट थ्री इयर्स का कॉन्ट्रैक्ट है सर। इसका मतलब आगे भी ऑनलाइन एग्जाम होने वाले हैं, ये हम साफ साफ कह सकते हैं, क्योंकि वन अटेम्प्ट के लिए तो किसी वेंडर के साथ में कॉन्ट्रैक्ट किया नहीं जा सकता। तो फॉर श्योर आगे भी ऑनलाइन एग्जाम रहने वाले हैं। अब वो कैसे रहते हैं, क्या होता है, साथ में ऑफलाइन का ऑप्शन मिलेगा या नहीं मिलेगा, wait for the notification for that. लेकिन फॉर श्योर ये चीज़ है कि अब इंस्टीट्यूट एक बार ऑनलाइन एग्जाम लेकर के नहीं रुकेगा, क्योंकि इतने पैसे लगाए, रुपए लगाए, एक्सपेंसेस लगाए, तो आगे भी इंस्टीट्यूट जो है वो ऑनलाइन एग्जाम कंडक्ट करवाता रहेगा, चालू रहेगी ये बात। फिर एक क्वेश्चन आता है कि सर जून में ही क्यों नहीं ले लिए जब ऑनलाइन एग्जाम ही लेने थे? बेटा उस टाइम हमारे पास में इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं था, उस टाइम तो ऑर्डर प्लेस हुआ था, इसी वजह से जून में ले पाना पॉसिबल नहीं था। ये मैं बात आपके लिए क्लियर कर दूं बेटा।
अब देखिए यहाँ पर थ्री इयर्स का कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है, एटलीस्ट हमने देख लिया। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात जिसका आप वेट कर रहे हैं, exam pattern कैसे होने वाला है। देखिए बेटा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें मैंने मार्क करी है। ऑब्जेक्टिव आएंगे उसके अंदर, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चन आएंगे उसके अंदर, और डिस्क्रिप्टिव भी आएगा। सवाल आया सर डिस्क्रिप्टिव कैसे लिखेंगे, तो यहाँ पर आंसर ये है कि सर डिस्क्रिप्टिव को लिखने का जो यहाँ से पता चलता है, या तो आप टाइप करके लिख सकते हो, और एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज वॉइस मॉड्यूलेशन के थ्रू भी आप आंसर दे सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है, फाइनली आता है कि नहीं, let us wait for the notification. Voice modulation means आप बोलेंगे और टाइपिंग होती जाएगी, जैसा कि आपके फोन के अंदर भी आजकल होता है कि हम बोलते जाते हैं और हमारा कीबोर्ड जो है, जो हम बोल रहे हैं उसको टाइप करता जाता है। तो ऐसा भी होता है, तो आपको थ्योरी सब्जेक्ट्स को लिखने में बहुत आसानी होने वाली है। आप ओनली बोलेंगे और ऑटोमेटिकली वो टाइप होता जाएगा। अगर ये फैसिलिटी आती है तो it's very good, ये बहुत अच्छी फैसिलिटी होने वाली है बेटा। नेक्स्ट क्या है, student can conveniently take the exam from everywhere using. आप एग्जाम जो है लैपटॉप, कंप्यूटर और मोबाइल फ़ोन तीनों मोड से दे सकते हैं। मोबाइल फ़ोन भी इंक्लूड है। तो बेटा किसी का ये इशू है कि सर हमारे पास में इतने रुपए नहीं है कि हम कंप्यूटर लैपटॉप खरीद सकते हैं, don't worry बेटा, आप मोबाइल फ़ोन से भी दे सकते हैं अगर घर से देना चाहते हैं। और सेंटर तो आपके लिए है ही बेटा, सेंटर पर जाकर के भी आप दे सकते हैं। तो मोबाइल फ़ोन को थोड़ा सा अवॉइड करके आप सेंटर पर जाए तो that will be better, अगर आप जा सकते हैं, नहीं तो आप मोबाइल फ़ोन से एग्जाम दीजिए बेटा। अब एक क्वेश्चन आ रहा था सर इंटरनेट कनेक्शन कैसा, हाई स्पीड चाहिए होगा, क्या चाहिए होगा? बेटा क्लियरली लिखा है नॉर्मल इंटरनेट कनेक्शन वाला सिस्टम इंस्टीट्यूट को चाहिए था। मतलब ऐसा जरूरी नहीं है कि हाई स्पीड इंटरनेट हमें चाहिए, नॉर्मल इंटरनेट कनेक्शन से भी बात बन जाएगी। मतलब आपका मोबाइल फ़ोन में जैसी स्पीड आती है उससे भी काम बन जाएगी। और इन केस आपका टेस्ट बीच में बंद हो जाता है नेटवर्क इशू की वजह से, तो आप अगेन लॉगिन करके वहीं से शुरू कर पाएंगे बेटा टेस्ट को भी, ये भी आप टेंशन मत लीजिए। उसके बाद ऑल यूजर्स को, चाहे वो स्टूडेंट्स हो या स्टाफ हो, पूरा का पूरा टेक्निकल सपोर्ट मिलने वाला है, उसमें कोई भी इश्यू नहीं रहने वाली। और ये सारा का सारा टेक्निकल सपोर्ट वही वेंडर प्रोवाइड कराएगा। इसके बाद में बहुत इंपॉर्टेंट बात बेटा, all live examination have video recording and system audit trail recording facility to handle RTI issue. बाद में कोई ऑथेंटिसिटी पर सवाल उठा दे आरटीआई के थ्रू कि हमें इंफॉर्मेशन दीजिए कि एग्जाम सही से हुए या नहीं हुए, इसलिए इंस्टीट्यूट ने क्या बोला है कि एग्जाम्स की पूरे तरीके से रिकॉर्डिंग होगी। आप सेंटर पर जा रहे हैं तो वहाँ रिकॉर्डिंग होगी, और आप एक जगह बैठ करके एग्जाम दे रहे हैं तो आपकी तो हो रही नहीं वाली है। तो it's a very good thing कि बेटा इंस्टीट्यूट जो है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मैच करने की पूरी कोशिश कर रहा है और हमें इसके अंदर सपोर्ट करना चाहिए। जितने भी गिले शिकवे हमारा इंस्टीट्यूट है वो है आखिर, लेकिन जहां पर आगे बढ़ने की बात है, आज C A, C S, C M A institute की बात करें तो सी ए इंस्टीट्यूट के पास में I think तीनों इंस्टीट्यूट में सबसे बड़ी बॉडी है, फिर भी उन्होंने ये स्टेप नहीं लिया और सीएमए इंस्टीट्यूट ने ये स्टेप ले लिया, तो हमें इसमें हमारे इंस्टीट्यूट की ज़रूर से तारीफ करनी चाहिए। ठीक है, इसके बाद में बेटा आगे चलते हैं और देखते हैं आगे क्या-क्या बातें हैं। इंस्टीट्यूट ने बोला है कि 60 to 75,000 student at a time test दे पाए, एग्जाम दे पाए, इस तरीके का सिस्टम डिजाइन होना चाहिए। इसका मतलब क्या है, इंस्टीट्यूट फ्यूचर के बारे में सोच रहा है कि इन फ्यूचर अगर स्टूडेंट्स इंक्रीज होते हैं और 60 से 75,000 तक भी पहुंचते हैं तो भी एट ए टाइम वो एग्जाम दिया जा चुके और एक स्टूडेंट 4 पेपर्स देगा बेटा, 4 पेपर्स देगा, मतलब एक पेपर से छुटकारा नहीं मिल जाएगा जैसे कंपटीशन एग्जाम में होता है, 4 पेपर्स तक का जो है अरेंजमेंट करना होगा वेंडर को। ठीक है सर, इसके बाद में बाकी बातें देखिए बेटा, अगेन एग्जाम मोड पर बात की गई है, बहुत बार एग्जाम मोड आया है तो अगेन एग्जाम मोड पर बात की गई है कि एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे उसके अंदर। ठीक है, इसके बाद रैंडमाइजेशन मतलब रैंडम क्वेश्चंस होंगे। इसका मतलब यह है कि जो पेपर आपका आया है जरूरी नहीं वही पेपर आपके फ्रेंड का हो, आपके फ्रेंड का पेपर अलग होगा, आपका पेपर अलग होगा, सबका पेपर अलग-अलग होगा, कुछ क्वेश्चन मैच कर सकते हैं, रैंडमली बेस्ड पेपर आएगा। हो सकता है आपने लाइफ में पहले भी कभी दिया हो, बोर्ड्स वगैरह में भी I think ये इंट्रोड्यूस हुआ था और अभी भी I think होना चाहिए कि आपके आगे वाले का अलग है, आपका पेपर अलग है, और सीएमए में ऑलरेडी पहले से ये एप्लीकेबल भी हो चुका है, फाउंडेशन के अंदर हुआ था 14 के अंदर, अभी भी प्रोबेबली एप्लीकेबल है। तो रैंडम क्वेश्चन आएंगे तो अपने फ्रेंड को फोन करके इस क्वेश्चन का आंसर बताना, इससे कोई मतलब नहीं है, उसका क्वेश्चन अलग होगा। फिर ड्यूरेशन जो है वो 3 आवर्स होने वाली है हर एक पेपर की, ड्यूरेशन में कहीं भी चेंज नहीं है। सर कितने मार्क्स के एमसीक्यू होंगे, कितने मार्क्स के डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन होंगे, इसकी इंफॉर्मेशन जो है इंस्टीट्यूट आपको देने वाला है। इंस्टीट्यूट के पास पूरी पावर है कि कितने मार्क्स के एमसीक्यू और डिस्क्रिप्टिव रखने हैं। इसके लिए institute mock test paper issue करेगा, मॉक टेस्ट होंगे पहले, उसके बाद ही हम हमारे फाइनल एग्जाम्स में जाएंगे, don't worry बेटा। इसके बाद स्कोप ऑफ आरटीआई, फोटोकॉपी, आपको लगता है कि मेरी कॉपी सही से चेक नहीं हुई, मेरे तो ज़्यादा मार्क्स थे, मैं ज़्यादा डिजर्व करता था, आप फोटोकॉपी भी ले पाएंगे आपकी आंसर स्क्रिप्ट की, don't worry बेटा। मैं जल्दी जल्दी बातें बता रहा हूँ बेटा क्योंकि आपको पढ़ाई पर ध्यान देना, इतना टाइम नहीं। इसके बाद में सर मॉक टेस्ट का प्रोविजन आने वाला है, तो मॉक टेस्ट इंस्टीट्यूट इशू करेगा, वो टेस्ट दीजिए, आराम से सही से सेटल होइए, कोई टेंशन नहीं है, वो हमें आराम से टेस्ट देने को मिलेंगे, हम सिस्टम से यूज टू हो जाएंगे और उसके बाद ही हम एग्जाम देंगे। इसके अलावा एग्जाम से 1-2 दिन पहले पूरी मॉक ड्रिल टाइप होगा, मतलब एग्जाम से 1-2 दिन पहले पूरा ट्रायल होगा, जैसे एग्जाम होने वाला है एक्चुअली वैसा का वैसा 1-2 दिन पहले रिहर्सल टाइप होने वाला है और वो सारा सब कुछ आप उसके अंदर देने वाले हो, तो don't worry, 1-2 दिन पहले ही तैयार हो जाएंगे। अगर आपकी कल डांस परफॉर्मेंस है तो एक दिन पहले डांस कर लेते हो तो कॉन्फिडेंस आ जाता है ना, वैसा ही कॉन्फिडेंस हमको एग्जाम देने में भी आ जाएगा बेटा, अगर ये ट्रायल रन होता है तो, और ये इंस्टीट्यूट करवाएगा बेटा, तो don't worry, institute ने स्टूडेंट्स के बारे में बहुत कुछ सोचा है यहाँ पर।
इसके बाद provide mock test facility to candidates via the institute website. और इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे ही आपको मॉक टेस्ट की फैसिलिटी जो है वो मिलने वाली है, डोंट वरी। सीधी सीधी बात यहाँ पर निकल के आई। Software should provide randomised test items and responses. जैसा कि मैंने आपको बताया, जो भी सॉफ्टवेयर होने वाला है, ऐप होने वाला है, जो भी चीज़ होने वाली है, रैंडम क्वेश्चन आएंगे, सेम क्वेश्चन नहीं आएंगे, पेपर अलग अलग कैंडिडेट्स का अलग अलग होने वाला है, ये बात यहाँ पर कही गई है बेटा। उसके बाद एग्जामिनेशन के टाइम पर कैसे मैनेज किया जाएगा सब कुछ बात ये आती है। तो बेटा एग्जामिनेशन सेंटर के ऊपर एक कोऑर्डिनेटिंग ऑफिसर आपको मिलेगा अगर आप सीबीटी सेंटर बेस्ड टेस्ट दे रहे हैं तो। Twenty four into seven IT support देने की बात यहाँ पर कही गई है, मतलब इंस्टीट्यूट रिक्वायरमेंट मांग रहा है उस वेंडर से कि twenty four into seven IT support देना पड़ेगा। और एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, हर 25 स्टूडेंट्स पर एक इन्विजिलेटर होगा। तो हर 25 स्टूडेंट्स पर एक इन्विजिलेटर होगा जो आपके ऊपर नजरें रखा हुआ होगा कि आपकी हर एक एक्टिविटी, उनके सामने एक स्क्रीन होगी, उस पर आपका वीडियो दिख रहा होगा और इन्विजिलेटर आपको देख रहा होगा। तो सिस्टम से तो आप मॉनिटर हो ही रहे होंगे, साथ ही साथ इन्विजिलेटर भी देख रहा होगा। तो चीटिंग करने की सोचना मत, चीटिंग करोगे तो बड़ा भारी पड़ सकता है, तो ऐसा कुछ सोचना मत, घर पे देंगे खूब चीटिंग करेंगे, पॉसिबिलिटी नहीं है बेटा। तो इसीलिए ईमानदारी से पेपर देना है, ऑथेंटिसिटी हमारे पेपर में रहने वाली है अगर इतनी सिक्योरिटी का ध्यान रखा जा रहा है तो। तो सर एक वैल्यू गिर जाएगी, ये हो जाएगी, बेटा ऐसा कुछ नहीं है, प्रोफेशन की वैल्यू वगैरह ऐसे कुछ भी गिरने वाली नहीं है। ऐसे तो सीमा ACCA already CFA online exam ले रहे हैं, क्या उनकी वैल्यू कम है? नहीं सर, उनकी वैल्यू तो ज़्यादा है, तो फिर हमारी वैल्यू कैसे कम हो जाएगी बेटा? तो ये बात तो कहीं पर भी नहीं आती है बेटा। इसके बाद साइंटिफिक प्रॉक्टरिंग, मतलब एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू आपको मॉनिटर किया जाएगा, मतलब सिस्टम अपने आप ही आपको मॉनिटर करेगा। सर मैं थोड़ा सा हिल गया, मैंने ऐसे कर लिया वैसे कर लिया, हाथ ऐसे हिला लिए, तो क्या मेरे को सिस्टम बैन कर देगा? ऐसा कुछ भी नहीं है बेटा, आपकी नॉर्मल एक्टिविटीज़ जो है वो सिस्टम जानता है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, आप नॉर्मली मूव कर सकते हैं। सस्पिशियस एक्ट अगर दिखा तो फिर सिस्टम एक्शन ले सकता है। इसके बाद में एग्जाम हो जाने के बाद में भी आपको ऐसा नहीं है कि छोड़ दिया जाएगा, आपकी जो भी क्वेरीज रह गई, आपका टेस्ट नहीं हो पाया, आप एग्जाम नहीं दे पाए किसी रीज़न से, तो इंस्टीट्यूट री एग्जाम भी करवा सकता है और फाउंडेशन के करवाए भी थे बेटा, ठीक है। तो डोंट वरी, री एग्जाम भी हो सकता है। आरटीआई की क्वेरीज वगैरह, फोटोकॉपी वगैरह सब कुछ आपको मिलने वाली है। तो बेटा ये मेन मेन रिक्वायरमेंट थी इंस्टीट्यूट की। आई होप आपका जो है exam pattern आपको क्लियर हो चुका है। सर एग्जाम में एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन भी आने वाले हैं, केस स्टडी टाइप क्वेश्चन भी आने वाले हैं और डिस्क्रिप्टिव भी आने वाले हैं।
एक सवाल कि सर हम लिखेंगे कैसे, वो अभी भी बना हुआ है। अभी तक तो दो ऑप्शन दिए गए हैं बेटा, एक तो आप टाइप करके दे सकते हो और एक बहुत ही अच्छा वॉइस मॉड्यूलेशन का ऑप्शन भी यहाँ पर अगर आ जाता है तो that will be more better. आप बोलेंगे और सिस्टम ऑटोमेटिकली लिखेगा आप जो बोल रहे हैं, तो ये तो बहुत ही अच्छा हो जाएगा बेटा। तो ये exam pattern है, बाकी सिक्योरिटी पर कोई इश्यू नहीं है, प्रोफेशन की वैल्यू कहीं डाउन जाने वाली नहीं है, डोंट वरी। तो आराम से जैसे आप प्रिपरेशन कर रहे थे वैसे प्रिपरेशन करते रहिए, कुछ भी चेंज करने की आपको जरूरत नहीं है। तो ये थी सारी बातें बेटा, आज के लिए इतना ही। Thank you very much.